हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज का वीडियो ये राकेश झुनझुनवाला जी के 2022 के penny stocks के बारे में है। राकेश झुनझुनवाला एक करोड़पति इन्वेस्टर है और ये अपने penny stocks पिक के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। आज की वीडियो में हम राकेश झुनझुनवाला के लेटेस्ट penny stocks पोर्टफोलियो देखने जा रहे हैं, जो पेनी शेयर्स वो आज से फोर मंथ पहले तक होल्ड किया करते थे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस लिस्ट में पहला पेनी स्टॉक है प्रोजोन इंटू प्रॉपर्टीज़ लिमिटेड। यह एक रियल एस्टेट कंपनी है जिसमें राकेश जी ने ऑलमोस्ट 2.06% का स्टेक होल्ड किया था। प्रोजोन ये एक मिक्स रियल एस्टेट सेगमेंट में काम करती है इनटू रेसिडेंटल और रिटेल लेड प्रोजेक्ट, जहां पर यह कंपनी शॉपिंग मॉल्स को ऑपरेट करती है और कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ और रेसिडेंटल प्रॉपर्टीज़ को बिल्ड करती है with the real estate segment. तो दोस्तों, लास्ट ईयर में जून के महीने में स्टॉक का प्राइस पचपन रुपीज़ को हाई टच करके नीचे आया है और यह अभी स्टॉक का प्राइस बाईस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। कंपनी का मार्केट कैप है तीन सौ तैंतीस करोड़ का और डेप्ट कंपनी पर चार सौ पचास करोड़ से भी ज़्यादा का है। इस लिस्ट में अगला पेनी स्टॉक है जियोजीत फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड और इस कंपनी में राकेश झुनझुनवाला सर ने 2004 से ही इन्वेस्ट किया है और यहाँ पर ये 7.44% का स्टेक ओन करते हैं। इस कंपनी के अंदर बेसिकली जियोजीत फाइनेंशियल ये एक एनबीएफसी कंपनी है जो इक्विटी शेयर के अगेंस्ट लोन प्रोवाइड करती है और ये अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म भी ओन करती है जो लेटेस्ट वेब टेक्नोलॉजी पर बेस्ड होता है। तो लास्ट दो से तीन ईयर में कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी में काफ़ी अच्छा टेक हमें देखने को मिला है, लेकिन स्टॉक का प्राइस जो है वो डाउन ही चला जा रहा है। तो जियोजीत कंपनी का करंट प्राइस फोर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है। मार्केट कैप है कंपनी का ग्यारह सौ करोड़ रुपए का एंड डेप्ट कंपनी के ऊपर है सेवेंटी नाइन करोड़ रुपए का। इस लिस्ट में अगला पेनी स्टॉक है बिलकेयर लिमिटेड। तो इस कंपनी में राकेश सर और उनकी पत्नी दोनों की शेयर होल्डिंग मिला के कुछ 8.50% का स्टेक है। बिलकेयर ये कंपनी करती क्या है? ये company pharmaceutical packaging, clinical service, R and D service provide करती है। इनकी क्लाइंट लिस्ट में बहुत सारी बड़ी बड़ी फार्मास कंपनी शामिल है, जैसे कि doctor Reddy, Sun Pharma, Cipla, etcetera etcetera. तो कोविड पीरियड में कंपनी ने न्यू प्रोडक्ट सेगमेंट में अपना बिजनेस एक्सपेंशन किया है और अभी यहाँ पर यह company rapid test kit, R T P C R kit जैसे डायग्नोस्टिक प्रोडक्ट को भी मैन्युफैक्चरिंग करती है। यहाँ पर कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, उसके बावजूद भी स्टॉक का प्राइस पिछले दो तीन साल में चार गुना हो चुका है और अभी करंट प्राइस की बात करें तो वह छप्पन रुपये पर ट्रेड कर रहा है। कंपनी का मार्केट कैप तीन सौ करोड़ का है और कंपनी पर डेप्ट जो है वो छः सौ करोड़ रुपये का है। इस लिस्ट में अगला पेनी स्टॉक है डीबी रियल्टी लिमिटेड। राकेश जी ने इस स्टॉक के अंदर अराउंड 2.06% का स्टेक ऑन किया था। यह स्टॉक पिछले दो तीन सालों में छः रुपये के लेवल से एक सौ तीस रुपये का लेवल टच करके अभी नीचे आया है। डीबी रियल्टी ये एक Mumbai based real estate company है जो कि basically real estate development and property sales के बिजनेस में काम करती है। रिसेंटली फरवरी 2022 में गोदरेज प्रॉपर्टीज़ लिमिटेड इस कंपनी में दस परसेंट का स्टेक बाय करने वाली थी, लेकिन गोदरेज के शेयर होल्डर ने यहाँ पर डील के लिए नामंजूरी दी। फिर यह डील कैंसिल हो गई और अभी इस स्टॉक का प्राइस नाइन्टी एट रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है। कंपनी का मार्केट कैप पंद्रह सौ करोड़ का है और डेप्ट कंपनी के ऊपर तीन हज़ार दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपये का है।
इस लिस्ट में अगला penny stock है टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट लिमिटेड। 2012 से राकेश झुनझुनवाला सर इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं और टोटल 2.04 परसेंट का स्टेक इस कंपनी में ओन करते थे। तो ये नेटवर्क 18 सब्सिडीज कंपनी है जिसे मुकेश अंबानी का रिलायंस ग्रुप ओन करता है। टीवी एटीन ये वेरियस नेशनल चैनल ऑपरेट करते हैं और रन करते हैं, like C N B C T V eighteen, C N B C Awaaz, C N news eighteen, news eighteen India. इसके अलावा कंपनी ने वूट सेलेक्ट जैसे subscription based O T T platform पर भी इन्वेस्ट करती है। रिसेंटली टीवी एटीन ने स्पोर्ट्स ब्रॉडकास्टिंग में फुटबॉल वर्ल्ड कप का जो ब्रॉडकास्टिंग राइट है उसको भी एक्वायर किया था। तो टीवी एटीन का जो शेयर प्राइस है वो पैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। इसका मार्केट कैप जो है सड़सठ सौ रुपये का है और इसके ऊपर डेप्ट छः सौ संतानवे करोड़ रुपये का है। इस लिस्ट में अगला penny stock है मैन इंफ्रा कंस्ट्रक्शंस। तो राकेश झुनझुनवाला सर ने इस कंपनी के अंदर अराउंड 1.2 परसेंट का स्टेक ऑन करते हैं। ये penny stock majorly integrated engineering requirement में काम करता है into port development and industrial road constructions and commercial and industrial constructions activities के अंदर ये कंपनी काम करती है। रिसेंटली नवंबर 2021 में कंपनी ने बोनस शेयर इशू किया था वन इंटू टू रेशियो में, क्योंकि सितंबर क्वार्टर में कंपनी के रिकॉर्ड ब्रेकिंग परफॉर्मेंस दिया था। मोस्टली यहाँ पर कंपनी की अदर इनकम बहुत तेज़ी से बढ़ी थी, इसी वजह से कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज़ हुआ था। तो अभी कंपनी का करंट प्राइस इक्यासी रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और इस कंपनी का मार्केट कैप तीन हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का है और डेप्ट कंपनी पे पाँच सौ सत्तावन करोड़ रुपए का है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम बात कर लेते हैं एंजल वन के बारे में, जो इंडिया का नंबर वन ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म है। और मैं एंजल वन के बारे में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपको घर बैठे फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करवाना है सिर्फ कुछ मिनटों में, तो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत आज से ही शुरू कर सकते हैं। अब चलते हैं टॉपिक पर वापस। इस लिस्ट में अगला penny stock है अनंत राज लिमिटेड। ये penny stock real estate में डेवलपमेंट के बिजनेस में काम करता है, न्यू दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, आंध्र प्रदेश एटसेट्रा। ये कंपनी प्राइमरी कंस्ट्रक्शन बिजनेस पर काम करती है, जहां पर ये company IT parks, office complex, shopping mall and hospitality project, जहां पर ये कंपनी डेवलपमेंट का काम करती है। यहाँ पर कंपनी का शेयर प्राइस एक सौ छः रुपये पर ट्रेड कर रहा है। कंपनी का मार्केट कैप तीन हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपये का है और डेप्ट कंपनी के ऊपर तेरह सौ करोड़ रुपये का है। हमारी इस लिस्ट में अगला penny stock है एडलवाइस फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड। तो यह company investment banking service and equity investment advisory service भी प्रोवाइड करती है। इसके अलावा यह कंपनी इंश्योरेंस सेक्टर में भी काम करती है। कंपनी का शेयर प्राइस यहाँ पर उनसठ रुपये पर ट्रेड कर रहा है और मार्केट कैप कंपनी का छः सौ करोड़ रुपये का है और डेप्ट कंपनी पर बाईस सौ करोड़ रुपये का है। हमारी इस लिस्ट में अगला penny stock है करूर वैश्य बैंक। ये company wide range of banking financial service provide कराती है to retail as well as commercial customers. तो यह कंपनी काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस नब्बे रुपये पर ट्रेड कर रहा है और कंपनी का मार्केट कैप तीन हज़ार सात सौ करोड़ रुपये और डेप्ट कंपनी के ऊपर छः हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये का है। कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग केवल 2.28 परसेंट की है, वहीं पे एमएफ के पास कंपनी की होल्डिंग 2.1 परसेंट की है। यहाँ पर इस स्टॉक में रिस्क काफ़ी ज़्यादा है और प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी कम।
इस लिस्ट में लास्ट penny stock है डीएचएफएल। तो डीएचएफएल में राकेश झुनझुनवाला ऑलमोस्ट एक करोड़ शेयर को ऑन करते थे, जो जून 2021 में डी लिस्टेड हो चुका था। 2013 में राकेश झुनझुनवाला जी ने डीएचएफएल के अंदर पचास रुपये के भाव से 25 लाख शेयर खरीदे थे और 2015 में उन्होंने डीएचएफएल में धीरे धीरे करके एक करोड़ शेयर को खरीद लिया था। उनकी बाइंग खत्म होने के बाद शेयर में ऐसी रैली आई कि दो साल में इसका प्राइस तीन सौ रुपये के ऊपर चला गया। 2019 में प्रमोटर का मनी लॉन्ड्रिंग का केस बाहर आ गया और इसका लिंक अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद के साथ जोड़ा गया और इसके बाद होना क्या था, शेयर का प्राइस पूरी तरह से नीचे गिर गया। और राकेश झुनझुनवाला सर जो penny stocks को पिक करने के लिए बहुत मशहूर हैं, जो कि कोई भी penny stocks को बिना रिसर्च के बाय नहीं करते थे, उन्हें भी इस प्रमोटर स्कैम के बारे में शायद पता ना था। तो ये थे कुछ penny stocks जिनमें राकेश सर ने इन्वेस्ट किया था और कुछ स्टॉक्स में आज भी इन्वेस्टेड हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।